हेलो फ्रेंड, तो टोड़े वी विल सी हाउ तू मेक दिस टेंपर्ण तो अभी मैंने कार्डबोड लिया है और उसको ढपकन जैसा बना दिया है आप डपकन भी यूज़ कर सकते हैं और ये हमारा मंदिर का नीचे कावेज तैयार है अभी मैंने एक कार्डबोड का पीस किया है अब मैं इसको सेंटर में ऐसे लखूंगे और पाके के पाट को फोल्ट करता होगे फिर हम इसको टेप से ऐसे चिपका देंगे यहां पर मैंने इसे टेप से चिपका दिया है और फिर इसको पूरा चिपक जाने के बार मैंने ये पीस लिया है और उसको इस शेप में कटिंग किया है फिर हम इसको भी ऐसे चिपका देंगे फिर मैंने इसको ऐसे चिपका दिया है फिर हम स्टम बनाएंगे तोयाई से हम कट करके पूरा बनाएंगे ऐसे फोल्ड करना है फिर कट करके चिपका देना है ऐसे हमें दो बनाने हैं और ये मेरे दोनो रेडी है फिर हम ये दोनो स्टम को ये कोने पे और ये कोने पे चिपकाएंगे अभी मैंने ये दो स्टम लगा लिये है और मैंने ये कार्डबोर्ड का पीस भी कट कर लिया है अब ये हमारा ऐसे जिपकाएंगे तो रूफ हो जाएगा अभी हम यहां पर शिखर बनाएंगे तो आप ये मैंने ये मार्किंग कर दिया है शिखर बनाने के लिए अब मैं इसको कट कट दे जाओंगे और शिखर बनाएंगे तो मैंने अभी ये फार पीस को कट कर लिया है और अब हम इसे ऐसे रखेंगे तो अब मेरा शिखर तयार है अब मैं इसको यहां पर रखोंगे तो अभी जो हमने अस्ताम लगाया था उसके उपर हम ये स्किन कलर का पेपर भी जिपका देंगे और ये जो सिखर है वो भी स्किन कलर के पेपर से कवर कर देंगे तो अभी मैंने ये पूरा का पूरा मंदिर सजा दिया है यहां पर बेगराउंड भी सट कर दिया है यहां पर ग्रीन लिया है और यहां पर थोड़ा स्किन कलर कर लिया है और यहां पर white लिया है अब यह जो है वो भी हम ऐसे green color से चिपकाएंगे यहां पर roof जो है वो मैंने एक cardboard का piece लिया है फिर उस पर हरे रंग कागल्स लगाके चिपका दिया है अब हम इस पर यह सिखर रखेंगे और उस पर चंडा रख देंगे और चिपका देंगे इसे चिपका देंगे फिर उसे नहापर चिपका देंगे तो फिर हमने यहाँ पर थोड़े chess बना दिये है वो हमने काटबोड को फोल्ड करके वान बाई वान यहाँ पर चिपका दिया है यहाँ पर हमने बगवान का आसंड़े बना दिया है तो हमने यहाँ पर इस शेप का कटिंग कर लिया है और यहाँ पर ब्लिटर भी लगा दिया है और यह हो जाएगा हमारा दिजाइन ऐसे फिर हम इसको चिपका देंगे और यहाँ पर हमने मंदर का घंट भी लगा दिया है वो छोटे बेल से तो हमारा मंदर अभी रेडी है